सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे आपको लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें इसका चलिए अचलिए आख लेंगे अपन एक नया चाप्टर जो की है चाप्टर नुमर वन Governance and Management of Information System तो चलिए, सब आ जाएंगे में साथ Page No. 1.1 पे जहां पे आपको मिलेगा Chapter No. 1 Yes, आगे सब Chapter No. 1 पे तो चलिए, देखते है Chapter को नाम क्या है क्या लिखा है? Concepts of Governance and Management of Information System Sir, यहां पे अपन को दो चीज़े समझनी है, पहला तु समझना है Governance का मीनिंग and second लेना है Management, तो एक चीज़ बड़ी क्लियर हो रही है, कि Governance Elector में, Management Elector में क्या difference है? डिटेल में अभी आने वाले lectures में पूरा अच्छे से अपन क्या करेंगे? समझेंगे, तो पहले आप मुझे बताइए कि आप क्या समझते Governance है, क्या यह टर्म आपने सुनिये पहले? यह audit में सुना है Day-to-day life में अपन governance word यूज करते रहते हैं So, what do we mean by governance? अपन बोलते हैं कि अच्छा Governance होना शीज़, there should be proper governance Corporate governance, यह सारी Governances आपने सुनिये, right? So, simple सा मीनिंग क्या है Governance का? कि एक Accountability set करना है क्या है सर? Accountability set करना है, direction provide करना है, यह ensure करना है कि उस direction में proper work हो रहा है, जा नहीं हो रहा है As simple as that So, what is governance? समझ ना, फंडा मैं बता रहा हूँ, कैसे जा रहा हूँ मैं शुरू कर रहा हूँ governance के साथ Governance का मीनिंग क्या है सर? Evaluate करना Direct करना और Monitor करना तीन चीज़े होती है Broadly governance में First, evaluating Options, पहला क्या होता है Evaluating Options Second, directing Management and third Monitoring their work, as simple as that So, generally जो governance है वो top level करता है, जब आब Board of Directors की बात करते हैं, तो वो क्या करते हैं? Governance करते हैं अब कैसे उसे example के तेरह समझते हैं Say, for example, top management को ये decide करना है कि अपने जो funds है, organization के funds है वो invest कहां पे करें, right? तो उनने decision लिया Say, for example, हमें एक steel industry set up करेंगे XYZ location पे Say, for example, जारकन ले लो ये कहीं भी ले लो कोई भी city में क्या करेंगे एक steel की industry वो क्या करेंगे Set up करेंगे लेकिन ये steel industry set up करने के पहले उनने options को evaluate जरूर किया होगा कि हम कहां कहां कौन कौन से sector में venture कर सकते हैं आ सकते हैं, for example, telecom हो सकता है coal हो सकता है आप ले लो steel industry हो सकता है मतलब बहुत सारे options थे तो उनने सबसे पहले जो governing body है that is I am talking about board of directors, top level उनने क्या क्या, evaluate किया options को और जो listed options थे उनने से उनने एक option select किया say for example, क्या select किया steel industry select किया और select करने के बाद direct किया management को कि जाओ वहाँ पे अच्छे से एक proper way में पूरी industry को set up करो, run करो और monitor करो, जो चीज बोल रहों समझ लेना top level, that is governance level, that is more of directors ने अच्छे से चीजों को evaluate करके direct किया, किसे किया? management को अब जब वो direct कर देंगे management को तो वो क्या देखेंगे? वो monitor करेंगे management की activities को और ये देखेंगे कि जो चीज़े जैसे होनी चाहिए थी वैसे हो रही है नहीं तो I hope you are clear with the fund, sir governance को जो level है, वो management के उपर आ रहा है governance का level management को direct कर रहा है कि आपको क्या काम करना है और monitor करना है, क्या कर रहे हैं कि वो काम बराबर हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो एक चीज़ समझो अगर आप किसी को direct करते हो किसी को responsible करते हो, तो साथ ही साथ आप उसे accountable भी करोगे तो ये हमेशे याद रखना जब भी मैं governance की बात करता हूँ तो एक पूरा accountability का framework आएगा कि कौन किस चीज़ के लिए answerable है, किसे कौन सा work करना है, और किसे report करना एक पूरी hierarchy बनेगी और उस hierarchy को follow करना ज़रूरी है, तो अभी तक मैंने discuss किया था, ये governance का part फिर मैंने बोला था, direct करेंगे किसे management को, तो अब समझना, अब management decide करेगा, कि वो plan को वो कैसे build करेंगे steel plan को, जो जिस city में अपने को establish करना है, उसे वो कैसे build करेंगे, तो management सबसे पहले क्या करेगा, अपना खुद का plan बनाएगा, are you getting my point के हमार को यह यह resources चाहिएंगे are you getting my point, इतना time लगेगा ये लोगों की ज़रत पड़ीगे, एक industry को build कर रहे हैं, जैसे industry build हो जाती है, फिर उसे क्या करेंगे, run करेंगे, तो finally वो क्या कर रहे है sir, run कर रहा है, कौन run कर रहा है, management कर रहा है, और run करने के बाद में क्या कर रहे है, activities को monitor कर रहे हैं, कि जो जैसी चीज़े होनी चाहिए, वैसी हो रही है यह नहीं हो रही है, as simple as that, I hope यहां तक जो बताया, conceptually सब clear हो गए होंगे, right, एक quickly refresh कर लेते हैं, अपन जो अभी पढ़ा है मैंने बताया, दो terms होती है, पहली होती है, governance की, दूसरी होती है, management की, साह मेर साहते हैं, दो terms कौन सी होती है, governance की management की, governance is done by board of directors you can say, कौन करता है, sir, generally board of directors, govern करते, that is direction provide करते, किसे provide करते, sir, management को करते है लेकिन direction provide करने के लिए, उन्हें क्या करना रहता है पहले options को evaluate करना रहता है, और उसी के बाद वो क्या कर सकते direction set कर सकते, अब वो direction पे कौन work करता है, management work करते है, तो management जो direction provide किया गया है, उस direction पे work करने के लिए, अपने खुद के क्या बना रहा है plans बना रहा है, plan बनाने के बाद plan को implement कर रहा है, मतलब क्या कर रहे है build कर रहे है, implement करने के बाद क्या कर रहा है, sir, वो run कर रहा है, I hope you're getting my point, plan के जो भी activities थी, अब वो day-to-day life में क्या रही है, होनी शुरू हो रही है, and finally चीज़े क्या रही है monitor हो रही है, monitor you can say is same as controlling, के जो चीज़े plan की गई थी, उस direction में work properly हो रहा है, या नहीं हो रहा है execution properly हो रहा है, या नहीं हो रहा है, I hope you're getting my point, और इसके साथ मैंने concept clear कि आपका किसका, governance का and management का, अब चलते हैं आगे, governance के basically दो aspect होते हैं, किते aspect होते हैं दो aspect होते हैं, पहला होता है corporate governance, दूसरा होता है performance governance, और आप सब ने बहुत सुना होगा corporate governance के बार में, yes, what do you mean by corporate governance, सब बताओ, क्या होता है, सोचो, आप सबने, पढ़ा भी होगा corporate governance के बार में, detail में, audit में, right तो चलो, समझा शुरू करते हैं, क्या exactly होता है, ये corporate governance बताइए मुझे, एक company के owners कौन होते हैं, आप सब बोलेंगे, sir, shareholders, owners होते company के, right, agree करे हो shareholders क्या है, owners है company के, but क्या shareholders day-to-day activities में participate कर सकते हैं, no, it's not possible, तो वो अपना trust किस पे place कर रहे हैं, वो अपना trust governing body पे place कर रहे हैं, वो कौन है, board of directors बट आप आज के latest cases देखो, जो board of directors में है, present right, वो ही क्या कर रहे हैं, बड़े-बड़े frauds कर रहे हैं, आप example ले सकते हो, सत्यम का देखा होगा आपने, right, बहुत famous के से, जहां पे board खुद जानते वे भी क्या करने थे, सर, frauds में involved थे, मतलब, shareholders ने जिन पे अपना trust place किया है, वो अपनी duties को properly discharge नहीं करें, वो properly work नहीं करें, तो उन पे controls लगाने जरूरी है, यह ensure करना जरूरी है, कि एक organization में fraud नहीं हो, और उसके लिए क्या लेकिया है, सर, हम, corporate governance लेकिया है, जिसमें बोला गया है, कि एक organization की working कैसी होगी, उन्हें कौन-कौन से laws, legal regulations के साथ में comply करना जरूरी है, जिससे एक organization transparent manner में, clear manner में work कर सके, I hope, सबको पता चल रहा है, corporate governance का main motive क्या था, comfortable everyone अब देखिए, एक थोड़े examples दिताओ, corporate governance क्या बोल रहा है corporate governance बोल रहा है, frauds नहीं होने चाहिए, अब उसके लिए corporate governance ने क्या कटी को बुला, say for example, board of directors में, independent directors का होना जरूरी है, आप सबने सुनाओगा board of directors में किनका होना जरूरी है independent directors का होना, जरूरी है, segregation of duties होना जरूरी है, internal controls प्रॉपर लगे वे होने चाहिए, insider trading नहीं होनी चाहिए, जो भी organization की confidential information है वो बाहर जानी, नहीं चाहिए, तो ये प्रिवेंट करने के लिए क्या है, असर corporate governance and corporate governance को अपन कैसे implement करें through laws and regulations आप सबने सुना होगा, साबने SOX Act, आप audit में पढ़ते हो, पढ़ा होगा सबने और नहीं पढ़ा होगा, तो अभी final का exam दे रहे हो पढ़ना रहेगा, ये किसका पाट है, sir corporate governance का पाट है, जब आपने law में clause 49 savvy listing agreement पढ़ा होगा, वो भी किसका पाट है corporate governance का पाट है, तो I hope समझ में आ रहा है, main funda किसका बढ़ा है, मैंने अभी corporate governance का, जिसे और क्या बुला गया है, corporate conformance dimension, getting my point, लेकिन ये तो एक पाट हो आप business को run करने के लिए, कि sir, जितने भी laws and regulations बनाए गए, जिससे business एक proper manner में work करे, transparent manner में work करे, वो laws को business क्या करेगा, follow करेगा, किसके थूँ, corporate governance के थूँ, लेकिन, लेकिन उसके साथ ही साथ business को grow करना भी ज़रूरी है, are you with me, corporate governance का focus तो एक ही चीज़ पे था, compliance with laws and regulations to ensure true and fair working of an organization, लेकिन, उसके साथ साथ सर, business को grow करना भी ज़रूरी है, आगे बढ़ना भी ज़रूरी है, best technologies लाना ज़रूरी है, optimum utilization of resources करना ज़रूरी है, और वो कौन करने को बोलता है, business governance और performance governance, कौन बोलता है, business governance और performance governance, business governance यही बोलता है, कि business को proper way में direct करो, best possible way में resources को use करो, efficiency और growth पे क्या करो, focus करो, तो business को run करने के दो पई हैं हो गए, पहला हो गया corporate governance, दूसरा हो गया performance governance, I hope students, सबको समझ में आ रहा है, हाँ या ना, चले great, सबको समझ में आ रहा है, चलते है अपन आगे, अब एक चीज समझो, governance एक macro level term है, समझ ले ना, ध्यान से जो बताने के कोशिश कर रहा हूँ, governance क्या एक macro level term है, governance word अपन एक country क्ले भी use कर सकते है, आप सबने सुना होगा, जब elections थे, मोदी जी, बार बर अपनी speeches में क्या बोल रहते है, we'll focus on good governance, good governance, good governance, मतलब, यह governance word can be used for country, as well as organization, और जब मैं specifically governance को use करता हूँ, किसी organization के ले, तो उसे बोलते है, enterprise governance क्या बोलते है, enterprise governance, clear है ना, समझ लो, governance is a macro word, क्या है sir, बहुत बड़ा term है, जब सारी चीजों को enterprise की, तो उसे क्या बोलते है, enterprise governance, तो चाहे मैं आपसे पूछू, governance के dimension कितने है, या enterprise governance के dimension कितने है, आप सभी कहां sir, यही रहेगा, sir, दो dimension है, पहला है corporate governance, दूसरा है business governance, बताइए कितने dimensions है, दो है, पहला कौन सा है, corporate governance, दूसरा कौन सा है, business governance, corporate governance का focus किस पे setting up of accountability पे यही किस पे सेटिंग अप accountability पे and assurance services assurance services मतलब third party आके verify करेगा कि जो loss regulations के साथ आपको comply करना है वो compliance हो रहा है या नहीं हो रहा है तो ध्यार रखना confirmance ने बोला हम accountable करेंगे लोगों को उनके काम के लिए हम board को accountable करेंगे उनके काम के लिए है वो liable है criminally भी आप वो क्या होंगे liable रहेंगे कौन बोल रहा है corporate governance और assurance मतलब third parties आके क्या करेगी check करेगी क्या आपका compliance हो रहा है या नहीं हो रहा है तो best part क्या हो गया अगर आप corporate governance follow कर रहे हो तो उससे क्या हो रहा है it ensures compliance with regulated requirements right corporate governance क्या करने को बोल रहा है जो भी regulated requirements example मैंने बताया था clause 49 listing agreement जो भी regulatory agreement से requirements से उनके साथ compliance होना ज़रूरी और बात करता हूँ अगर business governance ये performance governance की तो उसका focus किस पे है value creation पे तो देखो क्या लिका है value creation resource utilization objective is to improve profitability efficiency effectiveness and growth comfortable होंगे सारे students अच्छे से समझ में आ रहा होगा तो मैंने पूरा आपको अच्छे से introduction दिया है किसका governance का five minutes दे रहा हूँ students आप note कर लीजे properly जो यहाँ पे draw किया गया है अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा फिर अपन लेंगे आगे right चलिए quickly note करना चलिए students I hope आप सब comfortable है अब चलते read करते समझते सब आएंगे में साथ page number 1.1 question number 1 students यह सिर्फ एक यही ऐसा chapter ने मेरी book में जो आपको question answer के format में मिलेगा क्योंकि question answer के format से this chapter को learn करना थोड़ा easy हो जाता है believe me this is one of the toughest chapters जो student learn करने के point of view से face करता है और अपन को उसे easy करना है लेकिन अगर आप एक बार मेरे हसाब से पूरे chapter को समझ लेते हैं learn कर लेते हैं तो फिर यह आपके लिए बहुत easy हो जाएगा और अगी इसका weightage बहुत रहने वाला है तो ध्यान से हर एक line को follow करना कोई भी चीज हाइलेट करने को बहुत हाइलेट जरूर करना उसका meaning लिखना चीजों को properly note करते रहना तो चले शुरू करते हैं question number one what are the key concepts of governance तो क्या लिखा है all enterprises whether commercial or non-commercial exist to deliver value to an organization you must be agreeing with it right के sir कोई भी organization लो ultimately objective किया है stakeholders के value generate करना है next point delivering this value is achieved by operating within the risk parameters that are acceptable and by using the resources responsibly बड़ा simple है sir हम value तभी generate कर पाएंगे जब हम defined risk parameters में operate करें और resources को optimally use करें तो ये दो general point है जो हमेशे याद रहने चीए कि अगर sir shareholders के लिए value generate करना है तो जो defined risk parameters है उससे ज़्यादा हम रिस्क नहीं लेंगे and दूसरा जो भी resources है उन्हें हम optimally use करेंगे चलते आगे next point क्या रहा है senior management is responsible for ensuring right structure of decision making and making accountabilities are shared among many people and when accountability is shared governance comes into play highlight करें ये line when accountability is shared governance comes into play करेंगे में point इक बस introduction read किया learning करना था समझना था समझ लिया अब आते main point पे जो आ रहा है पहला point आपके लिए governance क्या रहा है students governance market as important definition पूछ सकते हैं what do you mean by governance or defined governance right तो परते governance को अच्छे से समझते क्या लिखा है the term governance is derived from Greek verb meaning to steer देखो समझो इनने Greek verb नहीं दिया है लेकिन Greek verb का meaning दिया है जो क्या लिखा हूँ है to steer और steer के bracket में सब लिख लेंगे direct करना है तो समझ लो governance का मतलब क्या word to steer जिसका मतलब क्या है to direct और वो मैंने यहाँ पे clear लिखा है कि governance में सब direction set किया जा रहा है सब मेर साथ है चलते आगे क्या लिखा है governance typically refers to all means and mechanisms circle the word means and mechanisms circle the word means and mechanisms that will enable multiple stakeholders in an enterprise to have organized mechanism circle the word organized mechanism for evaluating options setting direction monitoring compliance सब highlight करेंगे evaluating options setting direction and monitoring compliance in order to achieve the enterprise objective तो तीन वर्ट सबको highlight करना है evaluating options setting directions monitoring compliance यही तीन चीज़ा है यह सर क्या रहा है evaluating options setting directions and monitoring compliance तो यह तीनों चीज़े सबको क्या होनी चीज़े यह अच्छे से learn होनी चीज़े और कुछ नहीं यह governance तो क्या point है key points governance के के sir governance में एक proper organized mechanism होगा याद कर लेना governance में क्या होगा sir एक proper organized mechanism होगा what do I mean by organized mechanism top पे header में लिखो organized mechanism dash मैं समझाता हूँ उसका meaning लिखवा देता हूँ लिखो organized mechanism dash a mechanism where a mechanism where roles responsibilities and accountability are defined properly a mechanism where roles responsibilities and accountability are defined properly तो governance क्या बोल रहा है में एक ऐसा organized mechanism provide करूँगा जहां पे properly में options को evaluate करके direction set करूँगा और monitor करूँगा compliance यह सब क्यूँ करूँगा यह जानने के लेकि जो organization के objective है वो achieve हो पा रहे है या नहीं हो पा रहे as simple as that तो सब को definition learn हो गई होगी और चलते हैं अब अपन आगे so second point आ रहे है enterprise governance तो मैंने दीखिया बताया था governance is a macro term जब अपन किसे business के ले use करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं अपन enterprise governance और देखिया enterprise governance में क्या लिखा हुआ है enterprise governance is defined as the set of responsibilities and practices exercise by board and executive management तो highlight करो sir यह जो executive governance है यह जो enterprise governance है वो कौन करेगा highlight करो board and top management board and top management अब आप अपन क्या expect करेंगे board या top management से चलिए assume करिए कि आप किसी company के जाके board में जा रहे हो, board member बन रहे हो अब आपसे हम क्या expect करेंगे simple सी चीज़े sir, आप एक अच्छा direction set करेंगे, आप एक strategy define करेंगे, आप यह ensure करेंगे कि resources को optimally use करें, आप यह ensure करेंगे कि risk हमेशा properly manage रहे within risk parameters रहे हाँ या ना, यही चीज़े आप देखोगे ना, तो यही चीज़ लिखा है कि sir enterprise governance में हम responsibilities define करें किसकी board and senior management की executive management की और वो क्या क्या करेंगे first point, they will provide strategic direction, circle the word strategic direction मतलब relating to future, company किस direction में आगे बड़ी की, कौन बताएगा sir, board बताएगा, तो circle कर ले ना, provide strategic direction, second, ensuring that objectives are achieved, अब जो strategies define किये हैं, उनको short term goals में define करते, जिने बोला जाते है objectives and ensure करते कि objectives क्या हो, achieve third point, ascertaining the risks that can be managed ascertaining that the risks are managed properly and last point आ रहा है, verifying whether organization's resources are used responsibly, अब देखिए अगर आप public से funds ले रहे हैं कोई चीज़ बोल के, तो आपको ये ensure करना ज़रूरी है, कि funds वही purpose में क्या हो, deploy हो आपके personal purpose के ले use होने नहीं चाहिए, अगे in kingfisher के example best है sir, अगर आप airlines बना रहे हो, public से funds ले airlines ले तो उसे private purpose के ले पूरा use मत करो, जो अपने जिस चीज़ों से, जो चीज़ बोल के public से funds ले है, उसी purpose से funds के होने चाहिए, use होने चाहिए, तो ये चार point आपको समझ में आने चाहिए, याद होने चाहिए, लिखावा है, चलते आगे क्या लिखाए, enterprise governance is an overarching framework into which many tools and techniques and code of best practices can fit in, right, enterprise governance में बहुत साथी चीज़ आती और broadly दो चीज़ आती है sir, corporate governance and business governance yes, आगे क्या लिखाए, directly आते last point पे, enterprise governance has two dimension, first is corporate governance also known as conformance and business governance also known as performance, क्यों sir corporate governance बोलता है कि जो laws, regulations बनाए गए है उनके साथ comply करना ज़रूरी तो क्या बोला गया conformance, business governance क्या बोलता है, business governance क्या बोलता है कि कैसे आप perform करोगे, कैसे efficiency increase होगी, तो उसे और क्या बोलते performance governance I hope students, आप सब clear है किसके साथ, एक जो definition मैंने बताई, governance की और दूसर definition जो बताई, मैंने enterprise governance की, सब को एक चीज करना है, start learning the definitions, पहले learn करोगी governance की, it would take much time, फटा-फट learn करो फिर लेना enterprise governance, फिर आपन शुरूंगे करेंगे question number two जिसमें आपन पढ़ेंगे enterprise governance के dimensions दो dimensions पढ़ने वाले हैं, पहला होगा corporate governance और दूसरा होगा performance governance, शुरू करिये पढ़ना चलिए students तो लेते हैं आगे, अब आरा है question number two write a note on enterprise governance dimensions right, और उसमें आपको मिलेगा enterprise governance involves establishing accountability for decision making में आपको एक चीज़ बोलिये sir, governance जब भी ओढ़ाएगा accountability तो आने ही वालिये आगी क्या लिखा है, enterprise governance is two dimensions, first confirmance और corporate dimension and second, performance और business dimension दोनों dimensions को detail में study करेंगे, learn करेंगे, समझेंगे, तो आते first point पे जो कि आ रहा है, confirmance और corporate direction, देखे students क्या लिखा है first point, read करते, corporate governance is defined as as a system, circle the word system यहापे system word बहुत ज़रूरी है system मतलब sir बहुत सारी चीज़े मिलके corporate governance को implement करने में आपको help करेंगे, right, क्या बोल रहा है it is defined as a system by which a company और enterprise is directed and controlled, कौन-कौन से factors मिलेंगे, कौन-कौन सी चीज़े, resources people मिलेंगे, जिनके through आप एक company को direct करोगे और control करोगे, क्यों करोगे to achieve the objective of increasing shareholders wealth objective बड़ा simple है increasing shareholders wealth and enhancing economic performance, तो देखें, left page में system जो भी आपने circle किया उसे में define करवा देता हूँ कि system में कौन-कौन सी चीज़े exactly आ जाती है तो लिखना शुरू करें, left page पे लिखना blank page, सब लिखेंगे system is equal to, सब लिखेंगे system is equal to what, first point defining roles responsibilities and authorities सब लिखेंगे, system में defining roles, responsibilities and accountability, second लिखोगे system में क्या क्या जाता है enterprise ethics, ethics का मतलब क्या culture ऐसा define करना है क्या हर जर्ण proper way में conduct work करे, code of conduct clearly defined होना, चाहिए that is what point number two, enterprise ethics defining enterprise ethics point number three, आप लिखोगे bringing regulatory frameworks bringing regulatory frameworks like clause 49 listing agreement SOX act, etc and last point लेंगे आप risk management, last point क्या लेंगे risk management, तो दिखेंगे मैंने system के थोड़े components बताए ये सारे components देखेगा, समझेगा, जो अभी components बताएं, ये सारे components साथ में मिलके work करेंगे क्यों करेंगे, ताकि आप अपने organization को एक proper direction दे सके और direction में work हो रहा है याई उसे आप monitor कर सके, क्यों करना है क्योंकि ultimately हम shareholders के लिए value create करना चाहते है, और organization का objective अचीब करना चाहते है सबको, पहला point बहुत अच्छे सर्व समझ में आया होगा, कोई doubt इसमें होगा नहीं, clear हो रहे है everyone चलते हैं आगे, turn your page come on page number 1.2 first point समझ में आगया, सब ने highlight किया है, एक system है जिसके तुरू हम direct कर रहे है control कर रहे हैं ताकि shareholders के लिए value generate कर सके and organization का objective वशीब कर सके, excellent, second page में क्या बोल रहा है, corporate governance refers to structures and processes circle the word structures and processes structure का मतलब क्या हो गया है hierarchy, लिख दो पर, hierarchy is defined yes and processes के उपर क्या लिख दो series of steps to be performed series of steps to be performed, किस चीज के लिए सर एक hierarchy define करें hierarchy में लोग क्या क्या काम करेंगे वो define करें, क्यों करें, ताकि हम properly direct कर सकें और चीजों को control कर सकें, तो वो ही लिखा है it refers to the structures and processes which you need to circle and learn for the direction and control of companies, तो दो point कर रहा है, देखो याद क्या रखना है, वो circle कर लेना पहले में system पे focus रखना दूसरे में structures and processes पे circle करना, focus रखना, गरेंगे point, आते third point पे corporate governance defines the relationship or concerns the relationship among management, board of directors and shareholders, मैंने आपको बताया था board किसे answerable है sir, shareholders को, और board को कौन answerable है, management, तो एक simple सी hire की समझ बना दिये, जिस मैं बताया है, management is answerable to board and board is answerable to shareholders, मैंने clearly सबकी accountabilitys define कर दी, और सबको बता दिया है, कि आपको क्या-क्या काम करना है, और आप किसे answerable है, comfortable believer one, सबको समझ में आ रहोगा, 3 point clear हो रहे है, 4th point जैसे कि मैं बार-बार बता रहा हूँ कि corporate governance का focus किस पे regulatory requirements पे, जैसे कि clause 49 listing agreement of SEBI, तो next point वही मिल रहा है, corporate dimension focuses on regulatory requirements like clause 49 listing agreement से भी ते हो, देखे, एक short note पूछने कि बहुत high probability corporate governance पे, पूछेंगे, तो six marks तक भी आ सकता है, क्योंकि बहुत बड़ा answer है, four marks का तो बनी सकता है, easily, सबको पहले चार point आप याद करने हैं, क्योंकि ये जब तक chapter learn नहीं करोगे, तब तक आगे बढ़ने से कोई point नहीं है, learn करना जरूरी रहेगा आपको, right, कैसे समझ के learn करना, रटना नहीं है, कैसे पढ़ाया, सबसे पहले सरे एक system बनाए, system के बाद में सारा structures and processes clearly defined किया गया है, third हम बोले हमने relationship define किये, circle कर देना, what concerns relationship, किसके बीच में board, management और shareholders की बीच में, और हमने ये बताया कि जो भी regulated requirements है, उनके साथ में आपको comply करना रहेगा, like, clause 49 listing agreements, right, so I hope यहाँ तक सब students को अच्छे से समझ में आया होंगे, 4 point, numbering कर लेना, 4 point हुए, चलते हैं आगे, this covers corporate governance issues, like, sir, यहाँ पे corporate governance, कौन-कौन से issues पे focus कर रहे, पहला, role of chairman and CEO, clearly define कर रहे है, सबका role, किसे क्या-क्या काम करना है, कौन-किन चीजों के ले accountable है, तो first point क्या बढ़ रहे है, roles of chairman and CEO हमने क्या-क्या, define किया, समझ में हाया होगा, second point आपको मिला होगा, role and composition of board of directors, bracket में लिख दो, say for example, independent directors, bracket में क्या लिखा रहा हूँ, independent directors, मतलब corporate governance क्या बोल रहा है, कि board of directors में किन का होना ज़रूरी है, independent directors का होना ज़रूरी है, and last point क्या बोल रहा है, control assurance and risk management के risk properly manage हो रही है, नहीं, और उसका क्या लेन है, आपको proper control assurance, तो three, मैंने issues बोले हैं, जिन पे generally corporate governance focus करता है, पर इशू क्या हो रोल of chairman CEO, say for example setting up direction, second point क्या हो क्या composition of board of directors, and third point हो हो हा control and risk assurance, समझो, ये सारी चीजी उपर से जो भी अपन कर रहे हैं, क्यू कर रहे हैं, ताकि frauds ना हो shareholder के ले wealth create कर से के, मतलब, we want to protect the value of shareholder तो next point क्या बोल रहा है, corporate governance is about doing good business, fair business circle the word, good business to protect shareholder's interest, हमें हमारे shareholder's का interest क्या करना है, protect करना है, यहां तक सब students को समझ में आना चाहिए, चलो quickly recall करो किते points हो, यह भी तक 6 point कर रहे हैं, first point system, second, structures and processes, third relationship, fourth, बताओ मेरे को फटा-फट regulatory requirements, fifth, issues, corporate governance issues, sixth, protect shareholder's interest, right, share point अच्छे से समझ में आ गए, चलते हैं आ गए, अब, यह चीज़े ensure करने के लिए, sir, corporate governance क्या लगाने को बोल रहे है, controls लगाने को बोल रहे है, क्यों लगा रहे है, यह चीज़ समझ रहे है, controls इसलिए लगाने, क्योंकि मैंने शुरूआत में बताया था, जिन पर आपने trust place किया था, वो अपने powers का misuse करें, वो properly अपने duties को discharge नहीं करें, इसलिए proper controls एक organization में होने ज़रूरी है, and controls कौन-कौन से होने चीज़े है, वो next point बोल रहे है, good corporate governance requires sound internal control practices like, अब सबको पता है, segregation of duties, establishment of audit committee, then आपको मिल रहोगा risk management, compliance with 11 laws, मतलब ये controls होने चाहिए, और ये हर organization में होने ज़रूरी है, for proper functioning of that organization, तो सबको समझ में आया होगा, और next point ये बता रहे है, sir, हम ये controls क्यों लगा रहे हैं, तो क्या बोल रहे है, these internal controls are intended to guide the companies, to achieve their business objectives, in a manner such that, ये आसे important point चुरू हो रहे है, क्यों रहे हैं, ताकि those who are interested with resources, or power to run the companies, board of directors, executive officers, जिनके आपस power है, to run the countries, जिनके आपस resources को use करने का power है, they meet stakeholders needs without compromising with stakeholders interests, shareholders की need को meet करेंगे, और उनके interest के साथ compromise नहीं होगा, as simple as that, total eight points, अच्छे से आपको मैंने learn करवा दिये हैं, पहले यह eight points, number कर लेना, और फिर learn करना, लगी दो और point एक बर अपन complete करके, total ten points को क्या करते हैं, complete करते हैं, सब आएंगे, उसी answer के last point में, जो last line मिली है, note के उपर, right, note पढ़ने के जरुरत नहीं, note का अपकट कर सकते, क्याल आईने, corporate governance is monitored by audit committee, क्योंकि corporate governance, laws के साथ comply करने को बोल रहा है, तो हमेशा audit committee आएगी, क्यों आएगी, क्योंकि यह चेक करना जरूरी है, कि जो compliance है, वो हो रहा है, या नहीं हो रहा है, getting the point, it is monitored by audit committee, and आपको एक third last point मिलेगा, regulatory requirements, highlight करना, regulatory requirements and standards, generally address this dimension with compliance being subject to audit and assurance, मैं आपको बताया था सर, ये concluding point है, लिख देना concluding point, जो 10th point है, जो कि क्या बोल रहा है सर, बड़ी simple चीज बोल रहा है, कि ये जो conformance dimension है, इसमें आपको laws and regulations के साथ comply करना जरूरी है, और उसका compliance is always subject to audit, मैं तब क्या करा है, auditory आखकर चेक करेगा, कि proper compliance हो रहा है, या नहीं हो रहा है, तो बहुत अच्छे से, अपने पूरे points, मैंने 10 points आपको पूरे mark करा है, ने learn करा है, अच्छे से, आप समझ लेना students, 5 minutes लेना, quickly वापे से page number 1 पूरा read करो, करिए, definition rate करिए, चले students, I hope आप सब अपने बिले, अब आपन सबसे पहले लेंगे एक बार question number 9, सब आएंगे page number 1.5 पे, 1.5 पे आपको मिलेगा question number 9, what is corporate governance, and write down some of the best practices to implement corporate governance, very very important from exam point of you, expected, लिख दिना, expected and important from exam point of view, okay, अब what is corporate governance, अलरेडे पूरा एक note मेने आपको अच्छे से समझा दिया है, same चीज़े कोई repetition है, अपने एक बार read कर लेते हैं, आपको समझ में आ जाएगा, तो देखे क्या लिखा है, सब मेरे साथ रहना page number 1.5 पे, question number 9, राइट, ओके, corporate governance is defined as a system by which business corporations are directed and controlled, तो देखे ये वोई line में आपे से repeat हो रही है, system है, जिसे आप चीज़ों को direct करें और control करें, तो highlight कर लेना directed and controlled, आगे, corporate governance structure specifies, मैंने बताया था, सबकी roles, responsibilities clearly defined होगी, higher की clearly क्या होगी, defined होगी, तो क्या बोड़ रहा है, it specifies the distribution of rights and responsibilities among different participants in the corporation, such as board, managers, shareholders and stakeholders, and spells out the rules and procedures for decision making on corporate affairs, सारी चीज़े clearly क्या होगी होगी है, defined होगी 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 है, वोई ये चीज़ बोल रहा है, मन्ना याद करो, मैंने बताया था, structures and processes for direction and control, बताया था या नहीं, तो वोई चीज़ होगी, आपका point number two, जहाँ पे clearly हर एक चीज़ के है, spelled out है, तो एक introduction तो आपको समझ में आया, अब आप page turn करिए, सबाईए page number 1.6 में, और आपको मिलेगा some of the best practices, for of corporate governance, include the following, 6 points मेंने लिखे, right, everyone with me, किते points है, 6 points है, यह six points को learn करना ज़रूरी है, और मैं बता रहा हूँ, exam में यह expected है, क्या बोलते है, share point, first point, corporate governance, जो बार बार यह की चीज़ बोल रहा था, सबकी rules, responsibilities, authorities, accountability, clearly क्या करो, define करो, तो first point, वो भी बोल रहा है, best practices में क्या बोल रहा है, clear assignment of, circle कर लेना, responsibilities, decision making authorities, incorporating hierarchy of required approvals, वो ही चीज़ repeat की गई है, याद रखना, responsibilities, authorities, hierarchy of required approvals, right, second point क्या बोल रहा है, establishing a mechanism for interaction amongst, both management and auditors, auditors आएंगे, check करने, corporate governance में के laws के साथ comply हो रहा है नहीं, तो उनका interaction किस के साथ होना ज़रूरी है, सर, board के साथ, और management के साथ interaction होना ज़रूरी, तो ये एक ही चीज़ बोल रहा है, there should be proper interaction and cooperation between, board, management and auditors, for effective implementation of corporate governance, हाँ या ना, दो पॉंट समझ में आ रहे हूंगे, अगे, quickly read कर लेना, दो पॉंट फिलेंगे आगे, फ़ला point, assignment, responsibilities, hierarchy of approvals, second point, clear interaction and cooperation, किसके बीच में साथ, board, senior management and auditors, comfortable, चलो, excellent, next point, क्या बोला था, corporate governance को, अगर आपको implement करना है, properly, तो strong internal controls होने, ज़रूरी, अभी अपने पढ़ा था, internal controls में क्या पढ़े था, अपने segregation of duties पढ़ा था, याद करना, right, risk management proper होना ज़रूरी, compliance with laws होना ज़रूरी है, तो जो भी internal controls पढ़े थे, वो वापे से repeat करें, क्या बोल रहे है, there should be implementation of, strong internal control system, highlight करना, strong internal control system, including, internal, external audit functions, and risk management, getting my point, फिर, आपको control लगाने के साथ-साथ, properly, periodically, risk exposures को भी monitor करना ज़रूरी, तो next point क्या बोल रहे है, special monitoring of risk exposures, special monitoring of risk exposures, बच्चों, ये चारों के चार पॉइंट, मैंने आपको पहले, जब मैंने introduction लिया, corporate governance का पूरा समझाया, right, सब को समझ में आ रहोगा, controls लगे होने चाहिए, risk को properly monitor करना बहुत ज़रूरी है, next point क्या बोल रहा है sir, आप बताइए, fraud generally कब होते, suppose अगर कोई management, कोई भी type का incentive deserve करता है, say for example, financial incentive, या promotion, कुछ भी deserve करते हैं, और आप उसे नहीं देते हो, तो वो generally क्या कर सकता है, fraud कर सकता है, तो corporate governance यही बोल रहा है, एक काम करो, जो भी लोग आपकी या काम कर रहे हैं, अगर वो कोई incentive deserve कर रहे हैं, तो उन्हें वो चीज़ दो, right, next point क्या बोल रहा है, financial and managerial incentive, financial मतलब पैसा, managerial मतलब status, work profile, right, status, financial and managerial incentives, offered to serial management, business line management, to act in appropriate manner, in form of compensation, promotion and other recognition, in form of highlight कर लेना, compensation मतलब पैसा देना, promotion मतलब status and other recognition, and last point क्या बोल रहा है, corporate governance बोलता है, insider trading, नहीं होनी चीए, होनी चीए, नहीं होनी चीए, नहीं होनी चीए, तो there should be appropriate flow of information, internally and to the public, और इसके साथ मैंने best practices complete करी, corporate governance की, बहुत अच्छे से learn कर लेना, quickly एक बार recall कर लो, clear assignment करी, किसके role stand, responsibilities की, फिर हमने एक mechanism set किया, जहां पर cooperation and proper communication है, board, management and auditors के बीश में, हमने बता है, internal control system होना ज़रूरी है, periodically risk exposure को monitor कर लो, जिने financial incentive चाहिए, देना है, उन्हें दो, और last point बोल रहा है, controlled flow of information होना ज़री है, बोथ internally and externally, और इसके साथ में best practices complete होई बच्चो, quickly इसे revise करो, learn करो, expected a important exam point of view से शिरू करो, चलिए students, I hope आप सब comfortable है, अब आपे साजेंगे सब page number 1.2 पे, 1.2 पे आपको मेले का point number 2, जो कि है performance dimension, और business governance dimension, अभी तक अपने corporate dimension, पूरो अच्छे से हरे पोईंट उसका study कर लिया, अब जो है, वो है आपका second point, that is business or performance governance, एक चीज़ बताओ, अगर आप कोई business कर रहे हो, strategies बना रहे हो, तो आप proactive होगे, reactive होगे, आप सब बोलोगे, सर हम futuristic है, तो हम proactive होगे, हम आज ही देखेंगे, कि आने वाले कल में हमें क्या, करना है और कैसे करना है, तो वो ही लिखा है first point में, business governance is proactive in approach, it is, it takes forward looking view, सबको यह point समझना चाहिए, यह proactive and forward looking view देता है, next point, this dimension focuses on strategy and value creation, highlight करेना, इसका एक ही objective है sir, क्या हम business को कैसे direct करे, और कैसे business से value create करे, हमारे shareholders के ले, with the objective of helping the both, to make strategic decision, understand its risk appetite, and key performance drivers, key performance drivers, मतलब कौन कौन से key factors होने वाले, जो आपकी performance को drive करेंगे, getting my point, आते हैं next point, next page पर है, page number 1.3, this dimension, does not lend itself, to a regime of standards and assurance, अब एक चीज समझ लो, growth की approach है, strategy private करना, यह जो approach है, यह organization to organization, differ कर सकता है, एक थोड़ा बहुत कम risk लेके चलता है, एक moderate risk लेके चलते, तो सब की अपनी approach हो सकती है, सब का अपना perception हो सकता है, towards business environment, और उस दे में वो अपना क्या करते है, business conduct करते, तो यह जो dimension है, that is not subject to compulsory audit, are you getting a point, confirmance dimension was compulsorily subject to audit, because why, वहाँ पे laws and regulations के साथ में आपको comply करना था, इस portion में, that is business governance में focus क्या है, value creation पे, strategy provide करने पे, यहाँ पे laws के साथ compliance में ता focus नहीं है, तो समझ ना, this dimension is not subject to compulsory audit, which dimension is subject to compulsory audit, confirmance dimension, next point क्या बोड़ रहे, आप यहाँ पे focus करें, strategy और value creation पे, और वहाँ कैसे अचीव करोगे, so strategy and value creation is achieved by, first, developing appropriate best practices, अब आप सबने सुना होगा, practices like balance scorecard, आपने IPCC, ITSM में जरूर पढ़ा होगा, तो रहा हमने पढ़ा है, balance scorecard पढ़ा है, हमने से for example, six sigma's पढ़े है, तो यह जो भी best practices है हूँने, हम क्या करेंगे हमारे business में adopt करेंगे, जिससे हम हमारे business के value generate कर सके, and secondly, we'll develop strategic enterprise systems, हम ऐसे systems develop करेंगे, जिससे हमारे organization value generate कर सके, resources को best possible भी हमें use कर सके, एक example best possible होगे, ERP chapter number two में पढ़ा था, कैसे ERP आपके resources को optimally use करने में, आपको help करता है, comfortable, आते last point पे performance dimension की, क्या लिखा है, the performance dimension, in terms of overall strategy, is the responsibility of full board, but there is no dedicated oversight mechanism, as comparable to audit committee, highlight कर लेना, no dedicated oversight mechanism, as compared to audit committee, सब को ये समझ में आना, चाहिए सर, audit committee compulsively कहां पे होगी हमेशा, corporate governance में, और इसके साथ, पूरा अच्छे से में आपका clear किया है, corporate governance and performance dimension, right, total अभी तक किते questions हो गया, अपना question number one हो गया है, question number two हो गया है, and question number nine हो गया है, अब सब एक sequence बना लेना, ताकि आपको पता रहे हैं, कैसे अपन जा रहे हैं, first we did question number one, then we did question number two, and अभी अपने लिया था, फिर question number nine, अब अपना आगे लेंगे question number three, लेकिन उसके पहले, आप एक बार इसे revise करो, फिर चलते हैं अपना आगे, शुरू करें रिवाइस करें, चली students, I hope यहां था comfortable हैं आप, अब question number three को लेने के पहले, मैं एक थोड़ा से concepts और आपके clear करना चाहूँगा, governance में मैं दो चीजों की और बात कर रहा हूँग, IT governance and GEIT, Information Technology Governance and Governance of Enterprise IT, दो words बोले हैं, दोनों का meaning थोड़ा अलग है, समझते हैं, concept कैसे work कर रहे हैं दोरों का, IT governance बोलता है, कि जब भी IT की जरुद हो, आपके organization में IT को लेके आईए, और उसे optimally use करिए, so basically, IT related, कौन-कौन सी activities आपके organization में होनी चाहिए, कौन बोलता है, IT governance बोलता है, IT governance, क्या बोलता है, IT governance, IT related organization में, कौन-कौन सी activities होनी चाहिए, यह जब आपको लगता है, कि IT की organization में जरुरत है, तब IT को लेकिया, यह invest in IT when it is required by organization of business, are you getting a point, IT related कौन-कौन सी activities होनी चाहिए, तो यह simple सी चीज़े बताएं, IT governance में, आप IT से related कौन-कौन सी activities होगी, एक देखोगे, IT पे बराबर risk, कौन-कौन से risk का दिये, IT related कौन-कौन से laws है, जिनके साथ आपको comply करना है, क्या IT का optimal utilization हो रहा है, यह नहीं, वो देखना है, मतलब IT से related सारी activities, कौन properly manage करने को बोल रहा है, IT governance बोल रहा है, लेकिन सर, यह IT related activities करेंगे, कैसे, वो framework क्या होगा, क्या steps perform करेंगे, जिससे जो activities define की गई है, वो हम properly conduct कर पाएंगे, वो कौन आपको बताता है, GEIT, governance of enterprise IT, right, So, I can say, governance of enterprise IT, आपको एक framework बता रहा है, क्या बता रहा है, framework बता रहा है, के आप उस framework के थुरू, IT related सारी activities को properly conduct कर पाऊगे, as simple as that, इतना सब को समझ में आए होगा, तो यह difficulty face नहीं करोगे, right, देखो, meanings और भी बहुत सारे होते, different different way में होते, but अपन ब्रॉदली आपके book के साब से चल रहे है, taking into consideration some internationally recognized books, जिससे आपके concept क्या रहे है, clear रहे, तो पहला point क्या बता है हमेने, IT governance, के कौन-कौन से IT related activities एक organization में होनी चाहिए, and IT को ले किया हो, जब business को ज़रू तो IT की, simple सी चीज़ बोला, और GIT क्या provide कर रहे है, framework provide कर रहे है, जो बता रहे है, कौन-कौन से steps कैसे perform करोगे, are you with me, वो steps कैसे perform करोगे, जिससे IT related activities effectively accomplish हो सके, effectively आप achieve कर सको, getting a point, तो चलिए पढ़ते हैं, question number 3 पहले, क्या पढ़ते हैं, question number 3, और question number 3 क्या है, describe major benefits that can be achieved through proper governance, चलिए वापे से governance के section में आ रहे हैं, आपन किस में आ रहे हैं, governance के section में आ रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, benefits of governance, circle कर लो benefits, circle कर लो governance, exam ने question बन सकता है, what do you mean by governance, write down benefits of governance, important question, what do you mean by governance, write down benefits of governance, मतलब question number 1 को, और question number 3 को क्या किया है सा, merge किया है मैंने, तो चलिए पढ़ते हैं, governance में, first point, it provides stability, and overcoming limitation of organizational structure, simple सी चीज़े, पहली चीज़ हाइलाइट करो, stability क्यों, सबकी rules, responsibilities, clearly defined है, अब समझो, कभी अगर कोई work, कोई lower level नहीं कर पाता है, तो immediately, वो किसे report करेगा, middle level को, और middle level ensure करेगा, जो work lower level से नहीं हो रहा है, वो कैसे वो accomplish कर सकता है, मतलब guide कौन करेगा, middle level, तो जो भी limitation है, particular level की, उसे कौन overcome करने में help कर रहा है, उसका above level, जो भी है, above level जो भी defined है, गरेंगे point, तो जो भी limitation है, organization structure की, वो अपन क्या कर रहे, overcome करे, more or, that each element of mission is assigned and managed with clearly understood and transparent decision rights and accountability framework, circle the word accountability framework, second point, यहीं बोल रहा है sir, governance का यह benefit रहेगा, कि आप अपने mission को, are you with me, कैसे achieve करना चाते हैं, जो आपका mission है, उसे आप clearly divide कर दोगी, different logo के बीच में, ताकि वो उस पर work कर सके, और उन लोगों को, आप उस mission करे, accountable कर सकती हो, क्योंकि governance जब भी आता है, accountability तो आईगी, आईगी, तो that's your point number two, very simple, again ध्यान से समझ लेना, achieving enterprise objective, आप enterprise के objective, achieve कर पाओगे, अगर आप proper governance कर रहे हो, तब, लेकिन कैसे achieve करोगे, by ensuring that, each element of mission, highlight करने न, elements of mission, जो mission है, वो assign कर रहे हो, और manage कर रहे हो, किसे, clearly understood, and transparent decision rights, highlight करने, clearly understood, and transparent decision rights, and accountability framework, I hope students, सब को, दोरों point अच्छे से, समझ में, आगे होंगे, तो can I say, अभी जो point number one, और two पढ़ा, जो भी अपने पढ़ा, point number one and two, क्या ये, governance में भी, corporate governance का, part form कर सकता है, हाँ यह ना, yes, तो सब क्या कर सकते हो, point number one and two, के वाँपे, curly bracket कर दो, और लिग दो, corporate governance, तो आप relate कर पाऊगे, हाँ, ये दोनों चीज़े, हमने corporate governance में, अपने बिजनस प्रोसेसे इंद बिजनस प्रोसेसे इंद बिजनस याद करो, अभी मैंने business governance भी पढ़ाया था आपको, performance governance याद आया होगा आपको, जिसमें अपने बोला था, best strategies लेके आएंगे, value creation करेंगे तुरू, कैसे best practices के तुरू, strategic enterprise systems के तुरू, तुर वही चीज़, third point बोल रहा है, कि sir, अगर आप proper governance करोगे, तो आप integrate कर पाऊगे, जो भी best practices है, वो अपने business में लेके आपाऊगे, that's your point number three, implementing and integrating desired business processes in the enterprise, और bracket में third point के लिख सकते हो, business governance के लिख सकते हो, business governance, so I'm trying to relate, जो अभी आपने पढ़ा है, उसी से में relate करा रहा हूँ, ताकि आप याल रख सो, first two points के से related होगे, corporate governance से, third point के से related होगया, business governance से, अब बही चीज़ समझो, अगर आप desired business process लाना चाहते हो, तो हो सकते है, वो business process को लाने के लिए, IT भी यूज करना पड़े, that is, information technology भी यूज करना पड़े, तो next point के बोड़ा है, defining and encouraging desirable behavior in the use of IT, मतलब, invest in IT when it is required by business, IT को ले के आओ, जब भी आपको उसकी ज़रत, परती और ये कौन बोल रहा था, अभी मैने आपको बताया था, कौन बोल रहा था, IT governance बोल रहा था, के सर जब भी IT की ज़रत पड़ी की, उसे आप ले किया होगे, तो again IT governance is also part of what governance हो ली, तो that's your next point, defining and encouraging use of behavior in IT, ब्राकित में लेको IT governance, लेकिन IT को मैं कैसे ले किया होगा, सारे सब की क्या roles, responsibilities होगी, क्या architecture होगा, you have to take into consideration IT principles that define what, the role of IT, IT architecture, IT infrastructure, IT related investments and prioritization, I hope सब को समझ में आ रहा है, और यही चीज़ दीविये किस में, आपके benefits में, एक last point benefit का जो बच रहा है, वो क्या है अपने में, improving customer, business and internal relationship and satisfaction, अगर यह सारी चीज़े बराबर हो रही है, जो में चीज़ बोला हुआ हो समझ ना, अगर उपर की जो भी चीज़े मैंने बोला है, कि प्रॉपर हम governance करें, business governance करें, corporate governance करें, IT governance करें, तो ultimately हम shareholder के लिए क्या करेंगे, value create करेंगे, and they'll be happy, that's your last point, improving customer, business and internal relationship, and providing them satisfaction, comfortable, total six points से, अच्छा से learn हो गए, दो पॉइंट के से related हो गए, IT से related हो गए, हाँ अना, दो पॉइंट हो गए, आपके IT से related, दो पॉइंट हो गए, corporate governance से related, एक पॉइंट हो गए, आपका business governance से related, और finally क्या बोल रहें, customer happy होगा, चलिए, quickly revise करिए, question number three, और फिर क्या करते हैं, इस question को complete करते हैं, शुरू करिए, चलिए students, I hope आप सब comfortable होगे, quickly बापे से देख लिए, आपने corporate governance में क्या किया थे, एक तो आपने, stability लेके आये थे, accountability लेके आये थे, that was your point number one, and benefits of governance, one and two हो गया, फिर हमने बोला था, sir, हम desired business processes लेके आएंगे, और उसके लिए IT की जुरूत पड़ी, तो IT को भी लेके आएंगे, IT को लेके आएंगे, तो IT का role, architecture, सारी चीज़े हम properly define करेंगे, और last में क्या बोला, अगर यह साई चीज़े अच्छे से हो रही है, तो हमारे customers क्या रहेंगे, satisfied रहेंगे, बहुत इसी है, उसके बाद आरे question number four, write a short note on corporate governance and IT governance, उसे कर लेना read a question, मतलब exam point of view से, यह question इतना important नहीं है, आप सब एक बाद बस read कर सकते, और आगे बढ़ सकते, आपको समझ में आ जाएगा, तो I hope इस lecture में मैंने, जो जो चीज़े आपके लिए cover करी, आप सबको clear हो गई होगी, अच्छे से समझ में आ गया होगा, यह introduction था, foundation था, यह chapter का, अभी एक चीज़ समझेगा students, यह chapter basically, चार में चीज़ों पर चलने वाला है आगे चाहके, एक तो होगा, key governance practices, क्या होगा, key governance practices, एक होगा, key management practices, एक होगा, metrics, M, E, T, R, I, C, सबका मतलब मैं बताऊंगा, जैसे-जैसे words आएंगे, एक होगा, importance advantage, और एक fifth ले लो, audit, यह पांच में चीज़े हैं, जिन पर यह पूरा chapter बेज़ दे, और last minute मैं आपको एक chart भी बनवाऊंगा, यह आपके material के साथ में, मैं आपको चार्ट प्रवाइड कर दूँगा, जिससे अगर आप देखेंगे, तो आपको idea आजाएगा, कि हाँ, यही पांच चीज़ों में हमने पूरे शाप्र को क्या किया है, cover किया है, right, चलिए, thank you so much, I hope, साइच चीज़े clear हो गई है, revise कर लेना अच्छे से, मिलते हैं, next lecture में, नए topics के साथ में, thank you.